हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। आप चाहे किसी भी क्लास में हो, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ या ट्वेल्थ, या आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, गुणनखंड सीखना है। आसानी से, बहुत आसान तरीके से गुणनखंड सीखेंगे। बस वीडियो को अंत तक देखिए, जिंदगी में कभी दोबारा गुणनखंड सीखना नहीं पड़ेगा। आपका एक द्विघाती बहुपद दिया रहेगा, उस बहुपद का हम गुणनखंड करना सीखेंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो चलते हैं, पहला क्वेश्चन लेकर चलते हैं। आपके पास पहला क्वेश्चन है x square minus two x minus eight. ये आपके लिए पहला क्वेश्चन है, इसका हमको गुणनखंड करना है। सबसे पहले गुणनखंड करते समय आपको देखना है कि एक्स स्क्वायर का कोई गुणांक है। जी हाँ, एक है, तो एक का मल्टीप्लाई आठ से कर लेना है, जो भी लास्ट में अचर पद रहेगा, तो आठ ही कम आठ है, सभी में यही करना है। फिर हमको जो हमें प्राप्त हो तो यह ध्यान देना है कि ऐसी कोई दो फैक्टर लेना है, गुणनखंड लेना है, किसके, आठ के। आठ के ऐसे कोई दो फैक्टर लेना है कि जिनका गुणा करने पर तो आठ आए, लेकिन जोड़ने और घटाने पर दो आए। कोई भी दो फैक्टर ले लें आठ का, जो भी गुणा करने पर हमें प्राप्त हो रहा है उसके दो फैक्टर लेना है। यदि मैं कह दूं दो गुणे चार, तो चार दूनी आठ और चार में दो घटाने पर दो आ रहा है, बिल्कुल सही है। तो एक्स स्क्वायर माइनस चार में हम दो घटाएंगे तो दो आएगा, और चार में दो का गुणा करेंगे तो आठ आएगा। इतना आपने कर लिया। अब देखिए एक्स स्क्वायर माइनस है तो माइनस चार, चार का एक्स से गुणा होगा तो चार एक्स, ऋण का गुणा ऋण से होता है तो धन होता है, तो दो एक्स हो जाएगा माइनस आठ। अब करना क्या है, इन दोनों में से कुछ कॉमन फैक्टर है, तो क्या कॉमन आ रहा है, एक्स दोनों में है, तो यहां एक एक्स बचेगा, दो एक्स था तो, और यहां बचेगा चार। यहां प्लस है तो प्लस ही लेना है, यदि माइनस होता तो माइनस लेते, ध्यान रखना है। दो यहां पे है, चार दूनी आठ, यहां भी दो है, तो दो कॉमन लेंगे तो यहां बचेगा एक्स, और आठ में से दो बाहर हो गया, कहने का मतलब चार दूनी आठ तो चार बचेगा, क्योंकि चार दूनी आठ। अब यहां पर देखिए एक्स माइनस चार दो जगह है, तो ये और ये दोनों सेम है तो बाहर ले लिया हमने, यहां पर बचा एक्स और प्लस दो। ये आपके गुणनखंड प्राप्त हो गए हैं। यदि हमको इनके शून्य निकालना होता है कि इनके x की वैल्यू, तो x minus four बराबर जीरो करते तो x बराबर आ जाता प्लस फोर, और x plus two बराबर जीरो करते तो x बराबर आ जाता माइनस दो। तो इस प्रकार से कंपटीशन लेवल में भी यह क्वेश्चन पूछा जाता है कि शून्य निकालिए, तो आसानी से आप कर पाएंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन।
आपके पास दूसरा क्वेश्चन है four x square minus four x plus one. खासतौर से टेंथ वाले तो बिल्कुल और नाइन्थ वाले यदि स्टूडेंट हमारे चैनल में जुड़े हैं उनके लिए तो काफी महत्वपूर्ण है। हालांकि आप किसी भी क्लास में यदि मैथ सब्जेक्ट है तो आपके लिए गुणनखंड काफी महत्वपूर्ण होना चाहिए। चलिए करते हैं इसको। अब मैंने क्या कहा था, सबसे पहले एक्स स्क्वायर का गुणांक जो भी हो उसको अपन अचर पद से गुणा करेंगे तो आपके पास आ गया चार। अब हमें कॉमन फैक्टर लेना है इसी के, जिसका जोड़ने या घटाने पर प्लस या माइनस करने पर चार आए और गुणा करने पर कितना आए, चार आए। तो मैं सीधा सा बताता हूं कि यदि हम दो धन दो कर दें, दो धन दो कर दें तो चार आ जाएगा, और दो और दो का गुणा करेंगे तो आपके पास आएगा कितना, यहां पे चार है लेकिन लिखना नहीं है, जो यहां पर वो आपके माइंड में होना चाहिए, माइंड में सेट होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो फोर एक्स स्क्वायर, दो का मल्टीप्लाई तो दो एक्स, और अंदर भी माइनस का प्लस से होगा तो माइनस दो एक्स प्लस वन। आगे देखें कॉमन फैक्टर दोनों में कुछ है तो एक्स तो दोनों में है और दो भी है, यहां भी दो और दो दूनी चार, तो दो यहां भी है, तो दो एक्स लेंगे तो यहां पर बचेगा दो एक्स। देखिए ना, दो दूनी चार तो दो एक्स बचा, यहां पर बचा पूरा दो एक्स बार तो एक बचा। यहां पर मैंने कहा था कि जो भी ऋण हो तो ऋण लेना है, धन है तो धन लेना है। अब यहां पे कुछ कॉमन नहीं दिख रहा तो दो एक्स एक कर देते हैं, लेकिन माइनस कॉमन लेने से अंदर के चिन्ह भी क्या हो जाते हैं, बदल जाते हैं। अब देखिए यहां पर सोचेंगे क्यों माइनस था भाई, तो यहां तो प्लस था तो माइनस होना चाहिए, आ, प्लस होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं क्योंकि माइनस का माइनस से मल्टीप्लाई होगा तो प्लस हो जाएगा। देखिए दो एक्स माइनस वन दोनों जगह है तो दोनों जगह से कॉमन ले लेते हैं, यहाँ एक कॉमन लेंगे, जब कुछ भी कॉमन ना हो तो एक ले लेते हैं। यहां पर बचेगा दो एक्स और यहां पर बचेगा एक। ये आपके पास प्राप्त हो चुका है। इसका यदि हम शून्यक निकालते तो कितना आता बता सकते हैं, टू एक्स माइनस एक बराबर जीरो, तो एक्स बराबर हो जाता है एक बटे दो, एक इधर जाता फिर दो मल्टीप्लाई, और आपके पास टू एक्स माइनस वन बराबर जीरो, तो टू एक्स बराबर वन, तो एक्स बराबर वन बाई टू। तो इस प्रकार से आप गुणनखंड आसानी से सीख सकते हैं। और आज के वीडियो केवल गुणनखंड का ही है, तो कई सारे गुणनखंड लेकर चलूंगा ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके। आपके पास एक गुणनखंड है कि आपके पास सिक्स एक्स स्क्वायर और minus three minus seven x. अब यहां पर आपको थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, इसको अरेंज कर लेना है कि सिक्स एक्स स्क्वायर है तो यहां पर माइनस सेवन एक्स को पहले लिख लेना है और माइनस तीन को बाद में। अब मैंने एक चीज आपको पुनः समझाया कि जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है उसको आचार से गुणा करना है तो छत्रिक अठारह आपके पास प्राप्त हो रहा है।
अब हमको 18 के ऐसे दो फैक्टर लेने हैं जिसके फैक्टर से हमें जोड़ने या घटाने पर सात प्राप्त हो और गुणा करने पर 18। तो तुरंत माइंड में सेट हो जाना चाहिए कि यदि हम 9 में दो घटा दें तो सात प्राप्त होता और नौ दूनी अठारह, लेकिन यहां पर लिखना नहीं है अठारह, तो यहां पर थोड़ा सा एक्स लिख लें, या आपके पास एक्स है तो यहां पे एक्स होगा, ठीक है ना, एक्स होगा। चलिए आगे करिए, सिक्स एक्स स्क्वायर, एक्स का अंदर मल्टीप्लाई कीजिए तो नौ एक्स और ऋण का ऋण से गुणा तो धन, ठीक है ना, तो कितना हो जाएगा दो एक्स और ऋण तीन। अब सोचेंगे ऐसा क्यों किए, क्योंकि देखिए ना नौ एक्स में दो एक्स घटता तो सात एक्स ही आता, इसको हमने तोड़ा तो है, है ना, फैक्टर के रूप में बनाया है। अब इन दोनों में से तीन कॉमन आएगा, तीन दूनी छह, तीन त्रिकाई नौ, और दोनों में से एक्स कॉमन आएगा तो तीन दूनी छह एक्स, ठीक है ना, और यहां पर तीन त्रिकाई नौ, तो यहां पर तीन कॉमन आ गया। इसमें से कुछ नहीं तो प्लस वन कॉमन ले लो, टू एक्स माइनस थ्री। अब दोनों जगह हमें क्या दिख रहा है, टू एक्स माइनस थ्री दोनों जगह, तो यहां पर बचेगा तीन एक्स और यहां पर बचेगा वन। ये आपका हो गया गुणनखंड कंप्लीट। इसका हमें शून्यक निकालना है, तो देखिए कैसे शून्यक निकाला जाता है, two x minus three equal zero करते हैं तो टू एक्स बराबर कितना हो जाता है थ्री, तो एक्स बराबर हो जाता है थ्री बाई टू। ये आपके पास एक शून्यक। और दूसरा कितना है, three x plus one equal zero, तो three x equal minus one, plus है पक्षांतर होता तो माइनस हो जाता, तो यदि एक्स इक्वल कहते तो माइनस वन बाई थ्री। ये आपका हो गया गुणनखंड। कितना आसान है ना, कुछ भी टफ नहीं है, बस माइंड में आपके होना चाहिए कि हमको सॉल्व करना है। कई स्टूडेंट का ये वीक जोन होता है गुणनखंड, नहीं बनता, बहुत मेहनत करते हैं क्योंकि उनको थोड़ा सा रूल्स पता नहीं होता, बस अपने से मल्टीप्लाई करते रहते हैं। सबसे पहले आपको एक्स स्क्वायर का गुणांक जो भी होगा उसका मल्टीप्लाई अचर पद से करना, फिर उसके दो कॉमन फैक्टर लेना है। कॉमन फैक्टर मतलब उभयनिष्ठ गुणनखंड, ऐसे दो हमको लेना है जो कि हमारे पास जोड़ने या घटाने पर x का गुणांक प्राप्त हो जाना चाहिए। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। ये रहा अगला क्वेश्चन है कितना, तीन x square minus x minus चार। तो सबसे पहले तीन का गुणा चार से कर लेना है, तो तीन चौको बारह। अब हमें ऐसे दो अंक लेना है, इसका फैक्टर लेना है बारह का कि जोड़ने या घटाने पर एक आए। तो एक काम करते हैं, देखते हैं कि चार में यदि तीन घटा दें, लेकिन कोष्टक हमेशा लगा के रखना, चार में तीन घटाते तो एक आता है और चार तिहाई बारह आता है, ठीक है। अब करेंगे क्या, तीन एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स और माइनस तीन एक्स, लेकिन ऋण का ऋण से गुणा होगा तो धन हो जाएगा, माइनस चार। यहां तक कोई दिक्कत नहीं। देखिए दोनों में हमें एक्स दिख रहा है और कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा, तो तीन एक्स माइनस चार हो जाएगा। इन दोनों में कुछ नहीं मिलता तो प्लस वन तो है ही है सब में, तीन एक्स माइनस चार हो जाएगा। अब तीन एक्स माइनस चार, तीन एक्स माइनस चार, दो जगह है तो एक आप बाहर ले लें, तो यहाँ पर बचेगा x और यहाँ पर बचेगा प्लस वन। इसका शून्य यदि निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, तीन एक्स माइनस चार बराबर ज़ीरो, तो तीन एक्स बराबर चार, तो एक्स बराबर चार बटे तीन। व यदि मैं कहता एक्स प्लस वन बराबर ज़ीरो तो एक्स बराबर माइनस वन, तो दो शून्य भी आ चुके हैं। आपके टेंथ क्लास में सारे क्वेश्चन है और कोई भी क्लास के हो गुणनखंड तो बनना चाहिए स्टूडेंट, ठीक है। और ले लेते हैं कुछ क्वेश्चन जो कि आपके लिए महत्वपूर्ण है। अब देखिए ये क्वेश्चन है x square six x minus two sixteen, ठीक है, मतलब आपका दो सौ सोलह हो चुका है। बहुत लंबा आपके पास दिखने को मिलेगा लेकिन है नहीं ऐसा। यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक एक है और 216 का मल्टीप्लाई करेंगे 216। अब हमें ऐसे कोई दो फैक्टर लेने हैं 216 के गुणनखंड लेने हैं कि जिनका गुणा करने पर तो 216 आए और जोड़ने या घटाने पर कितना आए, छह आए। तो इस कंडीशन में हम करते क्या है, 216 का गुणनखंड कर लेते हैं। सबसे आसान तरीका, दो एक कम दो भाग न पहुँचे दो अट्ठे सोलह, दो पंचे दो चौको, ठीक है, दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह, ठीक है, फिर तीन से तीन नवा सत्ताईस, फिर आप देखें तीन त्रिकाई नौ, ये देखिए। अब देखिए यदि दो दूनी चार लें, तीन त्रिकाई नौ, नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस दूनी चौवन, तो बहुत लंबा चौड़ा हो जाएगा। चार और चौवन में कॉम्बिनेशन नहीं हो रहा। अब ऐसा करते हैं, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ ले लिया हमने, तीन त्रिकाई नौ, नौ त्रिक सत्ताईस, आठ और सत्ताईस में कोई कॉम्बिनेशन होता है? नहीं होता है। तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ और आठ त्रिक चौबीस, आठ त्रिक चौबीस और तीन त्रिकाई नौ, इसमें भी कॉम्बिनेशन नहीं होता। तो एक काम करते हैं, ऐसा करते हैं, तीन त्रिकाई नौ और नौ दूनी अठारह कर ली, दो दूनी चार और चार तीन बारह, बिल्कुल सही, मतलब बारह गुणे अठारह करने पर हमें प्राप्त होगा दो सौ सोलह और अठारह में बारह घटाने पर आएगा छह। अब ये थोड़ा आपको अजीब लगा होगा कि ये कहाँ से आ गया। अब आप खुद दिमाग लगाइएगा कि अठारह में बारह घटाएँगे तो छह आएगा कि नहीं, बिल्कुल आएगा। और अठारह में बारह का गुणा करेंगे दो सौ सोलह आएगा कि नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा। ठीक है, इस प्रकार से कॉमन फैक्टर आप कर सकते हैं, है ना। और एक्स स्क्वायर हो गया प्लस अठारह एक्स हो जाएगा और माइनस बारह एक्स माइनस दो सौ सोलह, दोनों में से एक्स कॉमन आ रहा तो एक्स धन अठारह हो जाएगा। और कुछ कॉमन आए चाहे ना आए लेकिन माइनस बारह आएगा ही, क्योंकि माइनस बारह इसमें है। और अंदर का चिन्ह बदल जाएगा, जब भी ऋण कॉमन लेंगे अंदर का चिन्ह बदल जाएगा फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ से माइनस और ये आपके पास माइनस है तो माइनस का जब प्लस से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस होगा, और ये अठारह और बारह से मिलकर बना हुआ तो जब बाहर आ गया तो अठारह बचा ही बचा है। तो आपके पास आ चुका है एक्स धन अठारह और यहाँ पर बचेगा एक्स और यहाँ पर बचेगा बारह।
इस प्रकार से आप आसानी से गुणनखंड तो निकाल ही सकते हैं स्टूडेंट, और थोड़ा सा टफ है, बट यदि आप अच्छे से मतलब अपने आत्म संयम के साथ करते हैं तो बिल्कुल कठिन नहीं है। अब आपके लिए एक और क्वेश्चन चुनौती है, x square plus five x minus eighteen hundred, ठीक है, इसका हमको गुणनखंड निकालना है। चलिए, तो इसके लिए आपको पुनः वही क्या करना पड़ेगा, 1800 में एक का मल्टीप्लाई करेंगे तो 1800 आएगा। अब हमें यहां से परेशानी ये होती है कि 1800 इतना लंबा है, हम कैसे कॉमन फैक्टर निकालें, और केवल डिफरेंस कितना होना चाहिए, 5 का होना चाहिए। तो हम कोई बड़े अंक लेते हैं, जैसे यदि हम 1800 में ऐसा दिमाग लगाते हैं कि थोड़े से बड़े अंक होने चाहिए, तो दो दो का डिवाइड करेंगे तो बहुत लंबा चौड़ा हो जाएगा, 10 का करते हैं सीधे तो 180 आएगा। फिर 10 का करते हैं सीधे तो 10 का यदि कर दे तो 18 आएगा, और ये 18, तीन गुणनखंड आ रहे हैं, और इतने में भी नहीं हो रहा है तो एक काम करते हैं, इसको दो गुणे पांच कर सकते हैं, दो पंचे दस, दो गुणे पांच कर सकते हैं, दो पंचे दस, और इसको कर सकते हैं नौ गुणे कितना, नौ गुणे दो। अब एक दिमाग लगाएं यदि कि नौ पन्ना पैंतालीस, पैंतालीस आ गया, और पांच दूनी दस, दस दूनी बीस दूनी चालीस, चालीस आ गया। मतलब हमारे पास पैंतालीस और चालीस आया, तो हमको ये देखना है क्या पैंतालीस और चालीस में कुछ कॉम्बिनेशन हो रहा है? जी हाँ हो रहा है। पैंतालीस में चालीस घटाएंगे तो पांच आएगा, और पैंतालीस में चालीस को गुणा करेंगे तो अठारह सौ आएगा। समझ रहे हैं ना? तो अब बस आपका सोल्यूशन यहां से कंप्लीट हो जाएगा बहुत आसानी से। यदि हम पैंतालीस में चालीस घटाएंगे तो पांच आएगा, एक्स है तो एक्स रहने दो और माइनस अठारह सौ आएगा। ऐसे गुणनखंड करना सीखना पड़ेगा आपको, क्योंकि छोटे से लेकर बड़े तक आपसे बनने चाहिए। पैंतालीस एक्स हो जाएगा और माइनस चालीस एक्स हो जाएगा, माइनस अठारह सौ हो जाएगा। अब यहां से एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स धन पैंतालीस हो जाएगा, और यदि यहां माइनस चालीस कॉमन लेते तो यहां एक्स धन पैंतालीस हो जाएगा। एक और आपको यहां पर ज्ञान मिलना चाहिए, जो यहां पर होता है वो यहीं पर होता है। मतलब कहने का मतलब जो भी हमारा पहला कोष्टक के अंदर प्राप्त होगा वो वही हमारा सेम दूसरे कोष्टक के अंदर भी होना चाहिए। तो आपसे यदि ना भी बने तो सीधे चालीस बाहर लो, बाकी जो बचे इसको सीधा लिख दो। तो आपके पास एक्स धन पैंतालीस है और आपके पास ये एक्स और माइनस चालीस, ये आपका गुणनखंड हो गया। तो गुणनखंड करते समय यहां पर इसका जो फैक्टर निकालना होता है ना, वो आपको ध्यान देना। मैं कॉमन फैक्टर हर बार बोलता हूं, कॉमन फैक्टर मतलब दोनों के दोनों उभयनिष्ठ हैं उसी में उपस्थित है। गुणनखंड है जो कि कॉमन है, मतलब दोनों के दोनों अठारह सौ के हैं। ऐसा हमें कोई भी फैक्टर लेना है, गुणनखंड लेना है, ठीक है ना। तो आशा करता हूं वीडियो लगभग पंद्रह मिनट का हो चुका है स्टूडेंट। लो आप लोग प्लीज इसे अच्छे समझे, बारीकी समझे, क्योंकि आप किसी भी क्लास में सबके लिए महत्वपूर्ण है यार, ठीक है। मिलते फिर अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।